कि नमस्कार मैं जोतिश आचारे गिरीश शर्मा पंडिशिरी गिरीश शर्मा प्राचीन शिम्मंदिर जल्वियार लाचपटनगरवन से आज आपको दिल्ली के लाचपटनगरवन में जल्वियार में जो इस्तित प्राचीन शिम्मंदिर है उसके बारे में थोड़ी सी हम आपको जानकारी देंगे जिससे कि आपको पता लगे कि ये पांडव कालिन मंदिर है और लाचपटनगर में इस्तित है बहुत लोगों को इ और एकलोता मंदिर उसका लगता है, यहां से दो शोबायात्रा निकलती है, एक भोगल वालो की और एक जलवयार की, लाचपरनगर की, इसकी प्राचीनता के बारे में बताएंगे, जैसे कि यहां पर आप देख रहे हैं, यहां पर थोड़ा पेड़ यह उग गया है, यह मंद मंदिर है तब ही क्या, यह कुवा यहां पर बना हुआ है, लोग इसकी पूजा वगयरा यहां पर करते हैं, चलो अब हम आपको मंदिर का दर्शन कराते हैं, आजेगे, अब हम आपको मंदिर के अंदर ले चल रहे हैं, बिल्ली के यह चार धामों में से आता है, जैसे कि करना किला के पीछे भैरो मंदिर है, एक हमारा यह प्राचेशिम मंदिर, फिर उसके बाद काल का मंदिर और गौरी शंकर मंदिर, तो यह हमारे चारो साथों के बताए जाते हैं, इनको पांडव कालीन का जाता है, यह शिवलिंग जो है इसको देखेंगे आप, तो इसके द यह इसकी प्राचीनता को दर्शाता है, कि यह दो कल है शिवलिंग के, उपर से ब्राउन है, नीचे से ग्रेय है, यह शिवलिंग सबसे प्राचीन है, पांडव कालीन इसको का जाता है, बाकी मूर्तिया बाद में स्थापित हुई थी, तो हमारी चौथी पीड़ी है इस मं 2021 में पूरे हो गए है, कोरोना के समय में, और उसके चौथी पीड़ी, उसके बाद हम है अब इस चौथी पीड़ी के, और पांचवी पीड़ी हमारी तयार है, हमारे बच्चे वगेरा, तो इसी तरह पीड़ी दर पीड़ी हम गुले बाबा की सेवा करते आ रहे हैं, पीछ लिपते भी देखे गए हैं शिवलिंग पर, सुबह जब हम पहले मंदिल खोला करते थे तो हमारे दादा जी ने उनको लिपते हुए कई बार देखा है शिवलिंग के ऊपर, लेकिन वह उनसे कुछ नहीं कहते थे, अपना जब पंडे जी मंदिल खोलने आ जाते थे तो उन कर्मेंट होता चला गया और आज भी पीछे से नाग नागिन वगेरा सावन के महीने में आते हैं शिवरात्री के अगली दिन शुबह यात्रा निकलती है बहुत बड़ी लाचपन नगर की और जल्वियार की उसको भी 50 साल से उपर हो गया निकलती है झाल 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 झाल